Hello, this is Amit. The topic is ADO.NET architectures. So, architecture से पहले हम ये समझते हैं कि ADO.NET actually में है क्या, ये सिग्निफिकेंस क्या है इसका और ये पिक्चर में कब आता है। एक यूज केस हम समझते हैं। मान लो कि ना हम कोई एप्लीकेशन क्रिएट कर रहे हैं, जैसे कि कोई हम मोबाइल एप्लीकेशन क्रिएट कर रहे हैं। अब हम जानते हैं कि .NET की हेल्प से हम डिफरेंट टाइप्स की एप्लीकेशन को क्रिएट कर सकते हैं। तो हम एक मोबाइल एप्लीकेशन क्रिएट कर रहे हैं और वो मोबाइल एप्लीकेशन कुछ फेसबुक टाइप या कुछ इंस्टाग्राम के टाइप की एप्लीकेशन है। अब हम जानते हैं कि हम क्या करते हैं ना, उसमें हम अपने यूज़र्स को स्टोरेज के लिए यूज़ करते हैं। यूज़र चाहे तो उस पर कोई फ़ोटोज़, कोई वीडियो शेयर कर सकता है, तो वो स्टोर ही हो रही है। अब उसको हम अपने मोबाइल इंटरफेस एप्लीकेशन पे तो हम नहीं स्टोर कर सकते, इतना डेटा नहीं होता है क्योंकि यूज़र्स बहुत ज़्यादा हो सकते हैं। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, हम अपने DBMS या फिर database का यूज़ करते हैं। database तो बहुत सारे हैं, ओरेकल है, mysql है, कितने भी टाइप के database है, तो वो हमारी प्रॉब्लम नहीं है, हम कोई भी उनमें से database यूज़ कर सकते हैं। प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम है इनके बीच में कनेक्टिविटी करना। मैं एप्लीकेशन बना रहा हूँ, ओके, मुझे एक database से कनेक्टिविटी चाहिए, तो कनेक्टिविटी ही हमारा मेन कंसर्न है। अब उसको कौन करेगा? तब हमारा पिक्चर में आता है ADO.NET मॉड्यूल, जो हमें मिलता है .NET framework पर। अब .NET framework क्या है, उस पर भी हमने ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है, आप डिस्क्रिप्शन में जाइए, आपको लिंक मिलेगा। तो उसी का ही एक मॉड्यूल है। मॉड्यूल क्या होता है? सिंपली सेट ऑफ क्लासेस होती हैं। तो ADO.NET भी एक मॉड्यूल्स है जिसमें क्लासेस की कलेक्शंस होती हैं। अब ADO.NET क्या करता है, जो भी database पे हम ऑपरेशन परफॉर्म करते हैं ना, मान लो कि अगर हम कोई database पे काम कर भी रहे हैं, तो हमने ग्रेजुएशन में ये पढ़ चुके हैं कि हम database में कौन-कौन से ऑपरेशन परफॉर्म करते हैं। उसमें हम क्या करते हैं, हम रीड करते हैं, राइट करते हैं, insert करते हैं। तो यही सब चीज़ें ADO.NET हमारे लिए करेगा। यानी कि अगर हम मोबाइल पे, मोबाइल एप्लीकेशन पे काम कर रहे हैं, तो ये सब ऑपरेशन database में हमारे लिए ADO.NET करेगा। ये सब ऑपरेशन हमने देखे हुए हैं, डेटा को रीड करना है, डेटा को राइट करना है, insert करना है, अपडेट करना है, ये चीज़ नहीं हो सकती है कनेक्शन को क्रिएट करना। तो ये जो कनेक्शन है इसको भी क्रिएट करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी रहेगी, ADO.NET का। तो अब आपको समझ में आया होगा कि ADO.NET की ज़रूरत कब है, जब हम अपने एप्लीकेशन को DBMS के साथ में कनेक्ट करना चाहते हैं, उस पर ऑपरेशन परफॉर्म करना चाहते हैं, तब ADO.NET सामने आता है कि ये सब मैं करूँगा। अब यहाँ पर वही बातें हैं कि ADO.NET क्या है, एक मॉड्यूल है जो .NET framework में हमें मिलता है। मॉड्यूल क्या होता है, सेट ऑफ डिफरेंट क्लासेस होती है, यहाँ पर एन नंबर ऑफ क्लासेस हो सकती है। और ये क्लासेस क्या होती हैं, ये एक सेम कैटेगरी ही क्लासेस है। तो सेम कैटेगरी यहाँ पर क्या है, यहाँ पर ये जो जितने भी क्लासेस है ना, ये सब database से रिलेटेड रहेंगी। तो जितने भी database पे ऑपरेशंस होंगे वो अलग-अलग क्लासेस यहाँ पर करेंगी। तो अब पता लग गया कि ADO.NET है क्या। अब समझते हैं इसका आर्किटेक्चर। एक बार देखने से थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स लग सकता है कि फर्स्ट टाइम इंप्रेशन ऐसा ही होता है, बट बिल्कुल भी परवाह नहीं करिए आप, बिल्कुल सिंपली तरीके से हम ब्रेक डाउन करेंगे।
यहाँ पर मैंने लिख दिया है कि डॉट जो हमारा आर्किटेक्चर है ADO.NET दो पार्ट में डिवाइड। आप इसको चाहे भूल भी जाइए, जब हम आर्किटेक्चर को पढ़ेंगे आप इसलिए समझ में आ जाएगी। तो हम टेक्स्ट में कम, पिक्चर्स में ज़्यादा बातें करेंगे। तो data provider और डेटा सेट दो पार्ट में हमारा आर्किटेक्चर डिवाइड है। ये देखो, ये है पहला पार्ट, ये है data provider, ये पूरा बॉक्स data provider है और ये दूसरा बॉक्स हमारा डेटा सेट है। बस इन्हीं दो पार्ट में डिवाइड है हमारा ADO.NET architectures. तो अब इसको शुरुआत करते हैं। अब देखो ADO.NET architecture को हम पढ़ना शुरू कहाँ से करें, यानी कि इसका इनिशियल पॉइंट क्या है, कहाँ है। ये रहा इसका इनिशियल पॉइंट database, क्योंकि सब कुछ database से ही तो शुरू हो रहा है। अगर database ही नहीं होगा तो हम connect कहाँ करेंगे, हम ऑपरेशन कहाँ करेंगे। तो सबसे ज़रूरी है कि database होना चाहिए। तो दिस इज़ फर्स्ट पॉइंट. अब देखो इससे हम कहाँ जा सकते हैं, सिर्फ एक ही एरो लगा हुआ है और वो कहाँ लेके जा रहा है हमें, कनेक्शन। तो यहाँ से हमारा एडीओ शुरू हो रहा है, यहाँ से, और ये है database. तो यहाँ से हम टोटली मोबाइल एप्लीकेशन पर काम कर रहे हैं। सबसे पहला हमें क्लास कौन सी मिली, सबसे पहली क्लास मिली कनेक्शन। ये ऑब्वियस भी है और ज़रूरी भी है, क्योंकि आप बाकी के ऑपरेशन जैसे रीड राइट तब परफॉर्म करोगे ना अगर हम उसमें कनेक्शन बनाएंगे। तो ये जो एरो है ये कनेक्शन है, इसको कौन बनाता है, कनेक्शन क्लास। कनेक्शन क्लास हमारा कनेक्शन लाइव करती है मोबाइल एप्लीकेशन और database के बीच में। तो इसको मैंने सेकंड पॉइंट लिख दिया, यानी कि सेकंड स्टेप है। अब देखिए यहाँ से दो एरो जा रहे हैं, हम इस रास्ते पर भी जा सकते हैं, हम इस रास्ते पर भी जा सकते हैं। अगर हम ये एरो चूज करते हैं तो ये कहाँ जाएगा, कमांड से होते हुए ये जाएगा डेटा रीडर पर। तो अल्टीमेटली हम कहाँ जा रहे हैं, हम डेटा रीडर पे जा रहे हैं। तो इसको मैंने मान लिया कि थ्री पॉइंट लिख दिया, यानी कि थर्ड स्टेप। आपने एक स्टेप किया, दूसरा स्टेप, थर्ड स्टेप पे यहाँ पहुँच गए। अब डेटा रीडर क्या है, ये भी क्लास ऑब्जेक्ट है, जैसा नाम वैसा काम। ये कह रहा है कि डेटा रीडर, कि मैं डेटा को रीड करूंगा। अब डेटा रीडर काम कैसे करता है, जब हमें कुछ डेटा को सिर्फ और सिर्फ रीड करना होता ना, तब हम ये रास्ता चूज करते हैं, क्योंकि हमें डेटा को रीड करना है तो हमें चाहिए डेटा रीडर। सिर्फ रीड करना तो आप इस रास्ते पर आइए। अब डेटा रीडर काम कैसे करता है, मान लो कि हमारे database में ना ये टेबल है और आपको रीड करना है सेवेंथ रो, जिसका रोल नंबर ये है, नेम ये है, सब्जेक्ट ये है। आप किसका यूज़ करोगे, सिंपल है, डेटा रीडर का, क्योंकि मुझे सिर्फ रीड करना है डेटा। बट डेटा रीडर ना इतना सिंपल नहीं है, वो आपकी बात नहीं मानेगा। अगर आप कहोगे कि data reader kindly read number seven, वो आपकी बात नहीं मानेगा, वो आपसे पैरामीटर नहीं लेगा, वो अपनी मर्जी से काम करेगा। अपनी मर्जी से काम कैसे करता है, आपके कंट्रोल में सिर्फ इतना है कि आप डेटा रीडर को एग्जीक्यूट कर सकते हो। वन टाइम एग्जीक्यूट करोगे तो वो फर्स्ट रो रीड करेगा, सेकंड टाइम एग्जीक्यूट करोगे सेकंड रो रीड करेगा, थर्ड टाइम एग्जीक्यूट करोगे तो थर्ड रो रीड करेगा। उस आपके कंट्रोल में सिर्फ इतना है, आप उसको एग्जीक्यूट कर सकते हो। जितने टाइम एग्जीक्यूट करोगे वो हर बार एक नई रो को रीड करता चलेगा। अब आपको रीड करना है सेवन्थ रो, तो मतलब आपको सेवन टाइम उसको एग्जीक्यूट करना पड़ेगा। आपको मैनुअली रीड नहीं करना, आप लूप लगा सकते हो कि सेवन टाइम ये रीड एग्जीक्यूट करें।
तो मेरा कहने का मतलब ये है कि अगर आपको सेवेंथ रो रीड करना है तो वो आपके लिए ये भी रीड करेगा, ये भी रीड करेगा, ये भी, ये भी, ये भी, वो ट्रेवर्स करते हुए ही आएगा। ऐसा कोई ऑप्शन नहीं है डेटा रीडर में कि डायरेक्टली सेवेंथ रो ही रीड कर ले। अब यहाँ पर इसके साथ में दो और कैरेक्टरिस्टिक्स लिखी हुई हैं डेटा रीडर की। सबसे पहली है कि ये फॉरवर्ड डायरेक्शन ओनली होता है। इसका मतलब क्या है कि ये सिर्फ और सिर्फ फॉरवर्ड डायरेक्शन में काम करेगा। इसका मोटो ये है कि हमें आगे बढ़ते जाना है, पीछे मुड़ के नहीं देखना है। मान लो कि आप रीड करते करते सेवन्थ रो पे आ भी गए, अब आप चाहते हो कि सर मुझे ना फिफ्थ रो को दोबारा रीड करना चाहता हूँ, तो ये तो बैक ट्रैकिंग हो गया, इट्स अ बैकवर्ड डायरेक्शन, तो ये अलाउ नहीं है, डेटा रीडर ऐसा नहीं कर सकता है, ये सिर्फ नेक्स्ट रो रीड कर सकता है। तो ये फॉरवर्ड डायरेक्शन ओनली हो गया। अब आप कहोगे सर मुझे तो रीड करना है फिफ्थ रो, देन आपके पास एक ही रास्ता है कि आप फिर से उसको एग्जीक्यूट कीजिए स्टार्टिंग से। अगर आपको फिफ्थ रो करना है तो आप फिर से स्टार्टिंग करते हुए आइए फिफ्थ रो पे, तो यही एकमात्र आपके पास ऑप्शन है। तो इसे फॉरवर्ड डायरेक्शन ओनली। सेकंड है कनेक्शन ओरिएंटेड। कनेक्शन ओरिएंटेड का मतलब है कि डेटा रीडर तभी ही काम कर पाएगा अगर ये कनेक्शन लाइव है, अगर ये कनेक्शन बना हुआ है तभी ही काम कर पाएगा। इसका रीज़न ये है क्योंकि जो डेटा रीडर होता है ना, वो हमारे database से डायरेक्टली रीड करता है। अगर वो रीड कर रहा है ना तो वो डायरेक्टली database में जाकर ही रीड कर रहा है। अगर ये कनेक्शन ही नहीं होगा, ऑफकोर्स सी बात है डेटा रीडर क्या रीड करेगा, फिर वो रीड कर ही नहीं सकता, वो यहीं पर आकर रुक जाएगा। कनेक्शन के बाद तो कनेक्शन है ही नहीं कोई। तो ये कनेक्शन ओरिएंटेड होना चाहिए। इसका मतलब है कि कनेक्शन हमेशा लाइव होना चाहिए। डेटा रीडर उसी कंडीशन में यूज़ करेगा जब आपका कनेक्शन लाइव होगा। तो ये था हमारा डेटा रीडर। यानी कि डेटा रीडर हम कब यूज़ करते हैं, जब हमें सिर्फ और सिर्फ डेटा को रीड करना होता है। मैं उसको राइट नहीं करना चाहता हूँ, मैं उसको सिर्फ रीड करना चाहता हूँ। तो आप इस रास्ते पे आइए, आपको डेटा रीडर मिलेगा, आपको इसकी लिमिटेशन भी पता लग गई, ये काम कैसे करता है वो भी पता लग गया। अब ये ज़रूरी तो नहीं है कि हम हमेशा डेटा को रीड करें, मुझे तो भाई राइट भी करना है डेटा को, देन आपको ये रास्ता चूज़ करना पड़ेगा। तो फर्स्ट पॉइंट ये था, सेकंड पॉइंट ये हो गया। अब आपको क्या करना पड़ेगा, ये जो बॉक्स है ना, ये थर्ड पॉइंट ये कहता है कि अगर आपको राइट करना तो आप मेरे पास आइए। ये कौन है, ये है डेटा अडेप्टर। ये था डेटा रीड। डेटा रीडर सिर्फ रीड करेगा, डेटा अडेप्टर आपको रीड के साथ साथ राइट ऑप्शन भी आपको प्रोवाइड करेगा, क्योंकि आपको राइट भी करना होता है। अब देखो, रीड और राइट ऑपरेशन ना बिल्कुल सिमिलर ऑपरेशन नहीं होते हैं। रीड ऑपरेशन, अगर आप database पे रीड ऑपरेशन कर रहे हो, मान लो कि 10 यूजर साइमल्टेनियसली रीड कर रहे हैं, तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। क्यों? उससे डेटा इफेक्ट नहीं हो रहा है। चाहे 10 की बजाय 20 यूजर भी रीड कर रहे हैं database में, तब भी डेटा पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अगर वहीं सिर्फ दो यूजर भी राइट कर रहे हैं साइमल्टेनियसली, तब प्रॉब्लम है। मान लो कि एक यूजर ने 10 लिख दिया, दूसरे ने उसी टाइम काट के उसको 15 कर दिया, तीसरे ने उसको 5 कर दिया। ये होती है डेटा इनकंसिस्टेंसी। हमने ग्रेजुएशन क्लासेस में पढ़ा है ये कि हम एक से ज़्यादा यूजर्स को एक साथ राइट करने के लिए अलाउ नहीं कर सकते, वो भी database पे डायरेक्टली।
उससे डेटा हमारा इनकंसिस्टेंट हो जाएगा, तो database का कुछ जो मेन है वो रूल वो वॉयलेट हो जाएगा वहाँ पर। इसलिए हम राइट ऑपरेशन को डायरेक्टली यूज़ नहीं करने देंगे। रीड तो यहाँ पर डायरेक्टली database में कर लेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट राइट नहीं कर सकते हम। तो सर अब मुझे तो राइट करना है, मैं क्या अभी सोल्यूशन क्या है? सोल्यूशन है डेटा अडेप्टर ही आपको सोल्यूशन देगा। किसकी हेल्प से देगा? डेटा सेट की हेल्प से सोल्यूशन आपको प्रोवाइड करेगा। समझते हैं कैसा। मान लो कि यही हमारे पास टेबल है और आपको क्या करना है, आपको सेवन्थ रो अपडेट करना है, आपको नेम में कुछ और लिखना है। मान लो कि यहाँ पर मैं राम लिखना चाहता हूँ। अब वही बात है, मैंने कहा कि आपको ये अलाउ नहीं करेगा डायरेक्टली database पर। अब इसके लिए क्या करेगा, इसके लिए एक अप्रोच है। अप्रोच ये क्या कहती है, तो आर्किटेक्चर कहता है कि देखो अगर आपको उसको अपडेट करना चाहते हो ना इस रो को, तो आप एक काम करो, आप इस रो को ले जाओ, आप या इस पूरी टेबल को ना आप घर ले जाओ, आप कॉपी कर लो इस टेबल को और आपके जो आपका जो मेमोरी है वहाँ पर जाके पेस्ट कर लो। तो database से हम क्या कर लेते हैं, अपनी टेबल को कॉपी कर लेंगे। तो ये जो डेटा अडेप्टर है हमें हमारे लिए क्या करेगा, हमारे लिए उस टेबल को जिसमें हम कुछ अपडेट करना चाहते हैं उसको पिक कर लेगा। अब स्टोर कहाँ करेगा, स्टोर करेगा डेटा सेट में। डेटा सेट क्या है, जैसा नाम वैसा काम, सेट ऑफ डेटा। ये क्या होता है, ये एक लोकल मेमोरी होती है, लोकल बफर होती है जो हर यूज़र की होती है। तो हमने जिस टेबल को अपडेट करना था हम कहाँ ले गए, अपने डेटा सेट पे ले गए। डेटा सेट एक क्या है, एक लोकल बफर है। तो यहाँ पर ये क्या है भाई, डेटा रो क्या है, डेटा कॉलम क्या है, डेटा कंस्ट्रेंट क्या है। तो ये कह रहा है कि आप जब टेबल को पिक करते हो ना, देखो टेबल का कॉलम भी है यहाँ पर और ये टेबल की रोज भी हैं और कुछ कंस्ट्रेंट हो सकते हैं। कंस्ट्रेंट का मतलब क्या है, हो सकता है कि वहाँ पर रोल नंबर प्राइमरी की हो, हो सकता है कि नेम नोट नल हो, सब्जेक्ट भी नोट नल हो, ये सब कंस्ट्रेंट होते हैं। तो जब आप कॉपी करते हो ना तो आप उसके साथ में उसके डेटा रोज भी ले आते हो, डेटा कॉलम भी ले आते हो, डेटा कंस्ट्रेंट भी ले आते हो, और वो टेबल किस किस के साथ में रिलेशन बना रही है, फॉरेन की क्या है, वो सब कुछ आप ले आते हो। इसका मतलब है कि डेटा सेट आपके लिए एक मिनी database की तरह काम करेगा, आपको बिल्कुल सेम एक्सपीरियंस करवाएगा कि आप database में ही काम कर रहे हो। तो ये हमारा एक लोकल database होता है जो हर एक यूज़र का अलग होता है। तो हमने क्या किया, अगर हमने राइट करना है तो आप पिक करो डेटा अडेप्टर की हेल्प से, कहाँ पे पेस्ट स्टोर करो, डेटा सेट में। अब आपको जो भी अपडेट करना है टेबल पे, आप सिर्फ यहाँ पे नहीं, आप इसकी जगह भी आप शाम लिख सकते हो। आपको जो भी अपडेट करना ना, आप पहले अपडेट कर लो, और जब अपडेट हो जाए आप फिर से किसको बोलो, आप फिर से डेटा अडेप्टर को बोलो कि मैंने जो भी अपडेट करना था मैंने कर दिया है। अब डेटा अडेप्टर फिर क्या करेगा, उसको फिर बाद में database में अपडेट कर देगा सिंगल टाइम।
ये इसकी अप्रोच है। अब प्रॉब्लम देखो यहाँ पर क्या होगी। अब यहाँ पर प्रॉब्लम ये रहेगा कि, प्रॉब्लम नहीं, ये अप्रोच क्या रहेगी यहाँ पर कि अगर आपने कॉपी करना है तो आपको सिर्फ तभी ही कनेक्शन को लाइव करना है। जैसे ही कॉपी पेस्ट किया, अब हमें इस कनेक्शन की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, क्योंकि हम अपने लोकल मेमोरी में उसको उठाकर ले आए हैं। अब हम उस पर काम कर सकते हैं, अब हमें कनेक्शन की ज़रूरत नहीं है। कनेक्शन हमें डिस्कनेक्ट क्यों कर देना चाहिए? क्योंकि कनेक्शन ना हमारा एक इंपॉर्टेंट रिसोर्स होता है, उसकी एक लिमिटेड बैंडविड्थ होती है। अगर हम बेवजह कनेक्शन को ओपन किया हुआ है, इसका मतलब कोई दूसरा यूज़र सफ़र कर रहा है। तो हमारा एक अच्छी प्रैक्टिस यही है कि जैसे ही हमने कॉपी किया अपनी टेबल्स को, कनेक्शन को डिस्कनेक्ट कर दो, और जैसे ही आपने उस टेबल पे काम कर लिया, हम क्या करते हैं, फिर से कनेक्शन को बना के उसको database में अपडेट कर देते हैं। तो हमें कनेक्शन को लाइव दो ही चीज़ में करना है, जब हम टेबल को पिक कर रहे हैं और सेकंड जब हम टेबल को वापस database में स्टोर कर रहे हैं। तो हमारा जो डेटा अडेप्टर है या फिर जो हमारा डेटा सेट है वो काम करता है कनेक्शन लेस ओरिएंटेड में, सॉरी कनेक्शन लेस आर्किटेक्चर्स में। जैसे हमने देखा था डेटा रीडर किस में काम करता था हमारा कनेक्शन ओरिएंटेड में, ठीक उसी तरह जो डेटा अडेप्टर है वो काम करता है कनेक्शन लेस में। जब जरूरत पड़ी तभी डेटा, तभी हमने अपना कनेक्शन को लाइव किया, और जब ज़रूरत ख़त्म हो गई हमने अपने डेटा को database से कनेक्ट हटा लिया। अब ये तो हम देख लिया। अब ये क्या है sir, select command, insert command, update command, यही तो राइट ऑपरेशन है। अगर आपको डिलीट करना है तो आप अडेप्टर की यूज़ से डिलीट कमांड यूज़ कीजिए, अपडेट कमांड यूज़ कीजिए, insert यूज़ कीजिए, सेलेक्ट। और कहाँ यूज़ करना है, डायरेक्टली database में नहीं, हम डेटा सेट पर यूज़ करेंगे। तो ये सब चीज़ें थी। तो एक बार हम फिर से इसको थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं। Dot net architecture, ADO dot net architecture है क्या? सिंपल है, इससे आप रीड और राइट ऑपरेशन कर पाते हो। रीड करना है तो आपके लिए डेटा रीडर है, आप यहाँ पर आ सकते हो। डेटा रीडर सिर्फ फॉरवर्ड फॉरवर्ड डायरेक्शन में काम करेगा और ये कनेक्शन ओरिएंटेड होता है। ये दो बातें ध्यान रखने वाली हैं। अगर आपको राइट करना है तो आप डेटा अडेप्टर की हेल्प लीजिए। डेटा अडेप्टर क्या करेगा, ये आपसे database से टेबल को पिक करेगा, डेटा सेट में लेकर आएगा। आप यहाँ पर कुछ अपडेट करोगे, अपडेट कुछ कर दिया तो आप फिर से डेटा अडेप्टर को बोलोगे कि मैंने अपडेट कर दिया है, डेटा अडेप्टर आपके लिए फिर से database में उसको अपडेट कर देगा। ये सब था, बहुत ही ईजी आर्किटेक्चर था। आई होप आपको थोड़ा समझ में आया होगा। समझ में आता है तो आप प्लीज़ हमें सपोर्ट कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब जरूर कीजिए भाई। अगर आप चाहते हो कि हम इस सीरीज़ को कंटिन्यू कीजिए, कंटिन्यू करें, तो अगर इस वीडियो पे रिस्पॉन्स अच्छा रहेगा हम तभी ही कंटिन्यू कर पाएंगे इस वीडियोस को। Okay, so thank you and comments में ज़रूर बताइए कि आपको ये वीडियो कैसी लगी।